हेलो गाइस, तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं डीसी कॉमिक्स की नई मूवी The Batman. मूवी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है गॉथम सिटी, जहां पर क्राइम बढ़ रहा होता है। रिडलर ने शहर का मेयर मिस्टर मिचेल को मार दिया होता है। गॉथम शहर में क्राइम बढ़ने की वजह से ब्रूस बैटमैन बनता है, पर वो हर जगह नहीं हो सकता था, इसलिए उसने शहर में जगह जगह बैट के साइन लगा देता है, जिससे कि क्रिमिनल समझ जाता है कि ये बैटमैन का वार्निंग है। एक दिन ट्रेन में एक आदमी जा रहा होता है तो उसके पीछे कुछ गुंडे पड़ जाता है जो कि उसको पकड़ लेता है। तभी गॉथम का डार्क नाइट बैटमैन आ जाता है, तो वो लोग उस पर हंसता है और उसको पूछता है कि हे कौन तू। तो बैटमैन सबको मार मार कर बताता है मैं हूँ एन जेम्स, और वो सभी को मार कर भगा देता है। अब दिखा अब दिखाया जाता है जेम्स गॉर्डन को, जिन्होंने बैटमैन को बुलाया होता है मर्डर की इन्वेस्टिगेशन के लिए। रिडलर ने मिचेल को मार कर उसका चेहरे पे टेप लगा देता है और उस पर लिखा होता है नो मोर लिव। गॉर्डन को एक कार्ड भी मिला होता है जो रिडलर ने बैटमैन के लिए छोड़ा था, जिसमें लिखा है चलो एक गेम खेलते हैं, सिर्फ मैं और तुम बैटमैन। तभी वहां पर कमिश्नर आता है और गॉर्डन को पर चिल्लाता है। फिर कमिश्नर मीडिया को बताता है कि जिसने भी मिचेल को मारा है उसे पुलिस ढूंढ लेगा और सजा दिलवाएगा। वहीं से ब्रूस अपने बैट कैब में जाता है और सोच रहा होता है। तभी न्यूज में और एक ऐसी मर्डर के बारे में बताया जाता है। तभी वहां पर एल्फ्रेड आता है और उसे समझाता है, पर ब्रूस उसे कहता है बस तुम मेरे पिता नहीं हो। फिर वहां से ब्रूस चला जाता है और उसने रिडलर के मैसेज भी डिकोड कर लिया होता है। फिर एल्फ्रेड भी उसकी हेल्प करता है। फिर पता चलता है ब्रूस को बैटमैन बना सिर्फ दो साल हुआ है। ब्रूस गॉर्डन के पास जाता है और उन लोगों को मेयर के साथ एक लड़की की फोटो मिलता है। साथ ही में उनको पेंगुइन और कैरमैन के बारे में पता चलता है। फिर बैटमैन पेंगुइन से मिलने आइस क्लाउन में जाता है तो गार्ड उसे अंदर जाने नहीं देता, पर बैटमैन उन लोगों को मारकर अंदर चला जाता है और पेंगुइन के पास चला जाता है और उस फोटो को दिखाकर पूछता है कि यह लड़की कौन है, पर पेंगुइन कहता है मैं इसे नहीं जानता। फिर वहाँ पर एक लड़की आता है जिसका नाम सेलिना होती है। बैटमैन पेंगुइन से सख्ती से पूछता है और सेलिना चुपके से सब देख देख रही होती है। तब बैटमैन वहाँ से चला जाता है और सेलिना की पीछा करता है और उस पर नजर रखता है। उसके साथ एक लड़की होती है, वो वही लड़की होती है जो मेयर के साथ थी। तभी सेलिना कैट वुमन बनकर अर्बन फैल्कोनी के बिल्डिंग में घुसती है और एक तिजोरी खुलती है। तभी वहां पर बैटमैन आ जाता है और उनके बीच में लड़ाई होती है। बैटमैन को उस लड़की की पासपोर्ट से उसकी नाम पता चल जाता है, लेकिन तभी वहां पर कोई आ जाता है तो वो दोनों चुप हो जाता है। तो सेलिना बताती है सुनो दोस्त, वो लड़की मेरी दोस्त है जो यहाँ से जाना चाहती है, मैं सिर्फ उसकी पासपोर्ट लेने आई। बैटमैन कहता है ठीक है, मैं सिर्फ उस लड़की से बात करूंगा। तब वो दोनों उससे बात करने जाता है, लेकिन वो वहाँ पर नहीं होती। तभी न्यूज़ में रिडलर का वीडियो दिखाया जाता है जो कमिश्नर को मार रहा होता है। इस सुलझता जा रहा था, रिडलर मर्डर पे मर्डर किए जा रहा था। फिर बैटमैन गॉर्डन के पास जाता है, वहाँ पर उसे एक और मैसेज मिलता है जो रिडलर ने उसके लिए छोड़ा होता है, जिस पर लिखा होता है I am mad about you, मेरे नाम जानना चाहते हो तो इसके खोल कर पता लगा लो। बैटमैन कुछ समझ नहीं पाता है तो वो सेलिना को एक डिवाइस के साथ आइसबर्ग में भेजता है, जहाँ पर गॉथम का सारा इलीगल काम करने वाले लोग रहते हैं। वहीं पर उसे कॉल्सन मिलता है और सेलिना उससे बात करती है। सेलिना सिर्फ अपना फ्रेंड अनिका के लिए आई होती है। वहीं उसे कार्बन फैल्कनी मिलती है तो सेलिना वहां से जाने लगती है। तभी कॉल्सन भी वहां पर आ जाता है। जैसे ही वो गाड़ी में बैठता है, रिडलर उसे मारकर बेहोश कर देता है। फिर बैटमैन गॉर्डन के पास जाता है और बताता है रिडलर उसे टारगेट कर रहा है जो इस केस के क्लोज होता है। वो दोनों कुछ समझ नहीं पाता है कि आखिर रिडलर ऐसा क्यों कर रहा है। वहीं अल्फ्रेड ब्रूस को रिडलर के मैसेज डिकोड करके देता है। फिर ब्रूस मिशेल के मेमोरियल में जाता है, जहां पर पेंगुइन और एक लड़की आती है। ब्रूस को लगता है कि वो सेलिना है, पर वो सेलिना नहीं होती। तभी फैल्कनी ब्रूस को बताती है कि उसके पिता ने एक बार उसकी जान बचाया था। फिर ब्रूस अंदर चला जाता है, जहां पर पुलिस की फुल सिक्योरिटी होता है। फिर बेला ब्रूस से बात करती है और कहती है ब्रूस आपको सिटी के लिए कुछ करना चाहिए। कुछ देर के बाद वहां पर एक कार आता है, उसमें मिस्टर कॉल्सन होता है जिसे रिडलर ने बैटमैन के लिए भेजा है। बैटमैन वहां पर आ जाता है और फोन पर रिडलर से बात होता है। रिडलर कहता है बैटमैन तुम भी इस खेल के एक हिस्सा हो। तो बैटमैन कहता है मैं कैसे हूँ? रिडलर कहता है अभी पता चल जाएगा। मिस्टर कॉल्सन बचपन से ही मुझे पजल पसंद है, मैं तुम्हें पजल दूंगा तो तुम्हें सही जवाब देना होगा, तभी तुम्हें इस लॉकर का कोड मिलेगा। बैटमैन कॉल्सन को आंसर बताता है। तभी लास्ट क्वेश्चन में बॉम्ब फट जाता है और बैटमैन भी बेहोश हो जाता है। पुलिस उसे ले जाता है। मरने से पहले कॉल्सन कहता है पूरा सिस्टम इसमें है। फिर गॉर्डन हिंट लेता है और बैटमैन से बात करता है। गॉर्डन कहता है तुम्हें यहाँ से निकलने होगा और वहाँ से निकल जाता है। फिर वो गॉर्डन से बात करता है और बोलता है मैं किसमें ट्रस्ट नहीं कर सकता। गॉर्डन कहता है मैं भी नहीं सिवाय तुम पर। फिर उन्हें पेंगुइन का ऊपर शख्स होता है तो बैटमैन पेंगुइन से मिलने जाता है। वहाँ पर उसे पता चलता है सेलिना की दोस्त अनिका को मार दिया गया है। उतने में ही पेंगुइन और उसके लोग बैटमैन के ऊपर हमला कर देता है और बैटमैन बच जाता है और पेंगुइन को पकड़ लेता है। अब पेंगुइन के पास बचने के कोई रास्ता नहीं होता है। बैटमैन और गॉर्डन रिडलर के बारे में पूछता है और पेंगुइन को कुछ पता नहीं होता। बैटमैन ऑनलाइन भी चेक करता है जहां पर उसकी रिडलर से बात होती है और उन्हें एक लीड मिलता है जहां पर वो लोग जाता है और उन्हें पता चलता है उसके अगले टारगेट ब्रूस वेन है। तब बैटमैन अल्फ्रेड को फोन करता है। अल्फ्रेड को एक बॉक्स मिलता है जिसके रिडलर ने भेजा था, उसमें बॉम्ब होता है जो फट जाता है और बैटमैन को खूब दुख होता है, पर अल्फ्रेड बच जाता है और बैटमैन अब पूरा फोकस उस केस में दे देता है और वो इस काम में सेलिना की भी हेल्प मांगता है। अब बैटमैन डेन फैमिली की पूरी हिस्ट्री देखता है, जहां पर उसे पता चलता है थॉमस ने वन बिलियन डॉलर की एक कंपनी खोला था जिसमें वो गरीब लोगों की हेल्प कर सके। दरअसल शहर के मेयर बनना चाहता था, पर एक जर्नलिस्ट को पता चल गया था, पर थॉमस इस न्यूज को बाहर आने नहीं देना चाहता था। ब्रूस को बहुत बुरा लगता है और अपने पिता की सच्चाई से टूट जाता है। फिर ब्रूस कार्बन फैल्कोनी से मिलने जाता है, जहां पर कार्बन बताता है कि थॉमस वेन ने ही उस जर्नलिस्ट को मारने के लिए कहा था। इसके बाद ब्रूस अल्फ्रेड के पास जाता है और अल्फ्रेड उसे बताता है तो तुम्हें पता चल गया। फिर बैटमैन सेलिना से मिलता है, जहां पर सेलिना एक शॉकिंग ट्रूथ बताती है कि वो फैल्कोनी की बेटी है और मिशेल का कहने से उसने उसका फ्रेंड को मार दिया। सेलिना कार्बन को मारना चाहती थी पर बैटमैन और गॉर्डन उसे रोक लेता है। फिर वो फैल्कन को बाहर ले आता है। तभी रेडलर फैल्कोनी को मार देता है। यहीं पर हमें पता चलता है रेडलर का नाम एडवर्ड है। वो बचपन से ही ब्रूस से नफरत करता था। रेडलर यही चाहता था ब्रूस को उसके पापा की सजा मिले। ये सब रेडलर का ही प्लान था जिससे कि वो कार्बन फैल्कोनी को मार सके। फिर रेडलर को पकड़ लिया जाता है और जेल भेज दिया जाता है। फिर बैटमैन उसे मिलने के लिए जाता है और रेडलर कहता है पूरे शहर में उसने बॉम्ब फिट कर दिया है, लेकिन बैटमैन सब कुछ संभाल लेता है। और आखिरी में हम देखते हैं रेडलर के ही जेल में बैटमैन के सबसे बड़ा दुश्मन जोकर है।